महोदय, मेरा प्रश्न स्पोर्ट्स मिनिस्टर से है, तो संदीप जी के पास तो स्पोर्ट्स नहीं है सर।
मेरे मंत्रिमंडल के, सुनिए संदीप जी मेरे मंत्रिमंडल के सम्माननीय साथी हैं।
वो मंत जी,
मैं अपनी सरकार की ओर से किसी मंत्री को कह सकता हूं जवाब देने के लिए। आपने ये शब्द कहा है, ये उचित नहीं है, कहीं ना कहीं।
but sir he is not. महोदय, मेरा प्रश्न स्पोर्ट्स मिनिस्टर से है, तो संदीप जी के पास तो स्पोर्ट्स नहीं है। माननीय मुख्यमंत्री जी, स्पोर्ट्स
कोई भी मंत्री जवाब दे सकता है, कोई भी मंत्री जवाब दे सकता है।
संदीप जी संदीप जी मेरे मंत्रिमंडल के, सुनिए संदीप जी मेरे मंत्रिमंडल के सम्माननीय साथी हैं।
सर वो मंत जी,
मैं अपनी सरकार की ओर से किसी मंत्री को कह सकता हूं जवाब देने के लिए। आपने ये शब्द कहा है, ये उचित नहीं है, कहीं ना कहीं कहीं नहीं ना हो ना
but sir he is not a sports minister sir.
स्पोर्ट्स मिनिस्टर तो।
हो, लेकिन ये सरकार का हमारा जिम्मेवारी है।
जी जी आपके भी
सरकार आप लोग भी चलाते रहे हैं, हम भी चला रहे हैं, ये कोई नई बात होगी क्या? आप इस प्रकार की जो एक आ, मैं शब्द प्रयोग करना नहीं चाहता, अन्यथा इन चीजों के परिणाम अच्छे नहीं होते हैं।
कोई बात नहीं सर। मेरा प्रश्न, मैंने ये कहा माननीय मुख्यमंत्री जी स्पोर्ट्स मिनिस्टर से है और हमारी जानकारी के हिसाब से हाँ मंत्री तो कोई भी जवाब दे सकता है, तो उसमें यही है कि he is not a sports minister. मैंने इतना, सर मेरा प्रश्न ये है कि हमारे आ, हमारे विधानसभा क्षेत्र के गांव में आ, जो कि हमारा प्रश्न लगा है, इसके हिसाब से सर हमारा बिरधाना है, आ, जवाब दिया गया है कि Sports Department देख रहा है। सर मातनहेल गांव हमारा, तालाब गांव और हमारा कबलाना गांव जो कि Sports Department देख रहा है, बद से बदतर सर हालत है। जो पुराने इक्विपमेंट्स थे सारे के सारे सर वो खराब हो चुके हैं, किसी तरह की वहां पर सुविधा नहीं है, शौचालयों की, लाइट्स की वहां पर काफी ज्यादा दिक्कत है और साथ ही साथ में आ, कोई ट्रैक वगैरह की व्यवस्था नहीं है। तो मैं इसमें कहा है कि कॉस्ट एस्टिमेट प्रिपेयर कर लिए जाएंगे, तो जरूर मंत्री जी बताने का कष्ट करें कि वो कब तक कर लिए जाएंगे, क्योंकि काफी आ, हमारा जो क्षेत्र है खेल और खिलाड़ियों के लिए विशेष तौर से जाना जाने वाला क्षेत्र है। हमारे खिलाड़ी जो हैं ज्यादातर सेना की भर्ती में भी जाते हैं, तो वहां पर काफी ज्यादा उनको तैयारी करनी होती है। दूसरा बताया गया है पंचायत विभाग के द्वारा the stadiums eight Birdhana गांव का स्टेडियम, सर बिरधाना गांव के स्टेडियम के लिए भी ट्रैक, ओपन जिम, पीने के पानी, शौचालय और चार दीवारी जो कि काफी बदतर हालत में है। गांव बहू में थोड़ा सा स्टेडियम का काम हुआ है, उसमें सब सुविधाएं नहीं है। गांव जमालपुर जो कि हमारा पंचायत डिपार्टमेंट की तरफ से और कुछ विधायक निधि से हमने देने का प्रयास किया गांव जमालपुर में भी, क्योंकि उस जाखड़ खाप में हमारे ज्यादातर खिलाड़ी जो भी हैं वो जमालपुर में तैयारी करते हैं। गांव बिरोड़ हमारे क्षेत्र का सबसे बड़ा गांव है, उसमें भी हमने कई बार प्रयास किया कि पंचायत एवं डेवलपमेंट डिपार्टमेंट के माध्यम से जो है वहां पर सुविधाएं मिलने का काम करें। इसी प्रकार से सुंदरेटी और खेड़ी हुजदारपुर, सर खेड़ी हुजदारपुर गांव में खुद ही कुछ पैसा इकट्ठा करके और ट्रैक बनाने का काम किया कुंदरावली और खाचरौली।
आपका आपका सप्लीमेंट्री क्वेश्चन क्या है?
मेरा स्पेसिफिक क्वेश्चन ये है कि जो Sports Department के तहत है उसमें बता दें कि कब तक फंड्स उसका रिलीज करके उसको ठीक कर दिया जाएगा, और जो पंचायत डिपार्टमेंट की तरफ से है, क्योंकि बार बार सर मांग हुई है, वहां पर जो ग्राउंड मैन है उनकी भी कमी है, जो लगे हुए उनको तनख्वाह नहीं मिली।
हाँ,
मेरा स्पेसिफिक क्वेश्चन ये है कि हमारे इन गाँव में कब तक सुविधा देने का काम सरकार करेगी?
माननीय अध्यक्ष महोदय, जैसे हमारे मेंबर्स ने बात की कि तीन स्टेडियम जो हैं वो Sports Department के अंदर आते हैं और आठ जो हैं वो पंचायत डिपार्टमेंट ने बनवाए हैं। तो इसमें अगर मैं आप लिस्ट बताऊं तो आपको कबलाना स्टेडियम, तलाव और मतान है, ये स्टेडियम जो हैं ये तीनों Sports Department में आते हैं और इसका रखरखाव का और वहाँ पर athletics track, multiple hall, volleyball court और बास्केटबॉल तीनों में बने हुए हैं। और इसमें जैसे मेंबर ने कहा कि इसमें सुविधा कोई ऐसी चीज़ इनको प्रोवाइड करनी है तो दो हज़ार चौबीस पच्चीस में इसका अपग्रेडेशन जो है वो कर रहे हैं अकॉर्डिंग टू मैपिंग के हिसाब से। और रही बात आठ जो स्टेडियम बनाए गए हैं वो दो हज़ार दस में बनाए गए थे, तेरह में बनाए गए थे, जो पंचायत डिपार्टमेंट द्वारा बनाए गए थे। अगर कहें तो मैं नाम बता देता हूँ, जमालपुर में दो हज़ार तेरह में, कौंदरवाली में तेरह में दो हज़ार तेरह में, कचौर कचरौली में दो हज़ार चौदह में, बिरोड़ी में दो हज़ार नौ में, बाहू में दो हज़ार तेरह में, होसदरपुर में दो हज़ार चौदह में, बिरहाना में दो हज़ार बारह में और सुंदरेड़ी में दो हज़ार तेरह में ये बनाए गए थे। और पंचायत डिपार्टमेंट का हमेशा जो भी स्टेडियम ऐसा बनता है वो बनाया जाता है, रख रखाव ग्राम पंचायत द्वारा किया जाता है। फिर भी माननीय मुख्यमंत्री जी ने दो हज़ार चौबीस पच्चीस का जो बजट है उसमें अगर जो भी आवश्यकता होगी उस अनुसार उसका काम करवा दिया जाएगा।
महोदय, कहा गया है सभी स्टेडियम जो है दो हज़ार बारह या तेरह नौ में बने हुए। मेरा आपसे अनुरोध है कि माननीय मंत्री जी ये इंश्योर कर लें, आपने कहा कबलाना में बना हुआ है, बहुत बदतर हालत है, आवारा पशु उसमें घुसे रहते हैं, तो मेरा अनुरोध है कि जो स्टेडियम आज से दस बारह साल पहले बन गए हैं उनकी हालात खराब हैं, उनको टाइमली करने का बजटरी प्रोविजन किया जाए।
श्री प्रदीप।